बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। क्लास सेवन्थ की मैथमेटिक्स आज हमारा आठवां लेक्चर है। हमारे पास है यूनिट नंबर वन, जिसका नाम है सेट्स। आज का जो टॉपिक है वो पिछले टॉपिक से हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। यानी पिछली टॉपिक में भी हम लोगों ने properties of set operation discuss किया। आज अब इसको टू नाम दे दे के हम लोग properties of set operation two discuss कर रहे हैं। ये तीन प्रॉपर्टीज़ पिछले लेक्चर में हम लोग कर चुके हैं, वो मैंने रिवाइज़ करने के लिए दे दी कि ये आपने कर लिए होंगे, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी किए होंगे और एग्जांपल भी किए होंगे। आज इसके अलावा कुछ प्रॉपर्टीज़ है जिनको मैं लिखवा कर इन तकरीबन दस प्रॉपर्टीज़ है, सारी की सारी तो नहीं कराऊँगा, लेकिन एक दो इसमें से करा दूँगा। बाकी आप देख ले, आसान है, इनके अंदर कुछ मुश्किल नहीं है। एक दो से आपको आइडिया मिल जाएगा कि क्या करना है। वैसे आइडिया आपको इनसे भी मिल गया होगा कि इन प्रॉपर्टीज़ को आप कैसे सॉल्व करेंगे। तो इनको देखते हैं। ये हमारे पास आज की दस प्रॉपर्टीज़ है जिनको आप देख सकते हैं। पहला आपके पास है ए कम्प्लीमेंट माइनस ए जो है वो ए कम्प्लीमेंट के बराबर होगा। चूँकि ए कम्प्लीमेंट और ए सेट के अंदर कोई भी चीज़ कॉमन नहीं है, ये आपको पता है। दोनों आपके पास डिसजॉइंट सेट्स है, यानी इनके दरमियान कुछ भी कॉमन नहीं है। तो जो पहले लिखेंगे आंसर में क्या है वही आपके पास आएगा। आप देख सकते हैं ए माइनस ए कम्प्लीमेंट ए के बराबर है, और अगर आपने ए कम्प्लीमेंट को पहले लिख दिया माइनस ए कर दिया तो वो ए कम्प्लीमेंट के बराबर है, क्योंकि इनके अंदर कुछ भी कॉमन नहीं है। जब कुछ भी कॉमन नहीं है तो पहला जो सेट आएगा वो एज इट इज़ आएगा। दूसरा आपके पास है एक तीसरा sorry A complement union A, यानी जो एलिमेंट्स ए सेट के अंदर है या ए कम्प्लीमेंट के अंदर है वो सब के सब अगर आप यूनियन लेंगे तो वो आपके पास वापस यूनिवर्सल सेट बनेगा, वो आपके पास यूनिवर्सल सेट बनेगा। चौथा आपके पास है ए कम्प्लीमेंट का अगर आप इंटरसेक्शन सेट ए के साथ लेंगे तो चूँकि इनके अंदर कुछ भी कॉमन नहीं है, तो जब कुछ भी कॉमन नहीं है इनका जो रिज़ल्ट है वो आपके पास एम्प्टी सेट आएगा, खाली सेट आएगा। नेक्स्ट है आपके पास अगर आप यू का कम्प्लीमेंट लेंगे, यू कम्प्लीमेंट किस चीज़ के बराबर है, यू माइनस यू. अगर यू से तमाम एलिमेंट्स यू के निकाल देंगे तो आपके पास क्या आएगा, एम्प्टी सेट आएगा, ये भी आपके पास ऑब्वियस है। नेक्स्ट आपके पास है पाई का कम्प्लीमेंट, तो पाई का कम्प्लीमेंट किस चीज़ के बराबर होगा, यू माइनस पाई, जो कि वापस किस चीज़ के बराबर आएगा, यू के, क्योंकि पाई यानी एम्प्टी सेट के अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं होता है जो यू से माइनस हो जाए, इसलिए यू के तमाम के तमाम एलिमेंट्स वापस आ जाएंगे, यानी यूनिवर्सल सेट वापस आ जाएगा।
ये एक बहुत अहम प्रॉपर्टी है, अगली प्रॉपर्टी के ए का कम्प्लीमेंट का होल कम्प्लीमेंट यानी ए का डबल कम्प्लीमेंट एक दफ़ा कम्प्लीमेंट लिया, जो रिज़ल्ट आया उसका दोबारा जब आप कम्प्लीमेंट लेंगे तो आपके पास क्या आंसर आएगा? आंसर ए वापस आ जाएगा। तो ये भी आप देख सकते हैं कि ए कम्प्लीमेंट का होल कम्प्लीमेंट किस चीज़ के बराबर है? ए के बराबर है। नेक्स्ट है कि अगर आप ए कम्प्लीमेंट का इंटरसेक्शन वापस ए कम्प्लीमेंट के साथ ले लें, चूँकि दोनों में जो एलिमेंट्स होंगे वो कॉमन होंगे, इसलिए इनका जो आंसर है वो आपके पास ए कम्प्लीमेंट ही रहेगा। नेक्स्ट है कि अगर आप ए का intersection U complement U complement हम लोगों ने पढ़ा यहाँ पर, यू कम्प्लीमेंट किस चीज़ के बराबर है? पाई के बराबर है। तो जब यहाँ पर आप पाई का इंटरसेक्शन किसी भी चीज़ के साथ लेंगे, आंसर क्या आएगा? पाई, यानी एम्प्टी सेट आएगा। नेक्स्ट है कि अगर आप ए का कम्प्लीमेंट यू के सॉरी ए सेट का यूनियन यू के कम्प्लीमेंट के साथ लेंगे तो आपके पास क्या बनेगा? वापस ए सेट बनेगा, क्योंकि यू का जो कम्प्लीमेंट है वो आपके पास एम्प्टी सेट है, इसलिए वापस आपके पास वही सेट आ जाएगा। इन प्रॉपर्टीज़ में ज़्यादा कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, आप चाहे तो इनको आप आसानी से कर सकते हैं, इनमें कुछ भी नहीं है। आप इनको देख ले, जहाँ से समझ नहीं आए आप पूछ सकते हैं कि ये कैसे हुआ। तो इनमें ज़्यादा कराने की कोई चीज़ नहीं है, बाकी तो एग्जाम्पल से उन्होंने इसको थोड़ा बहुत समझाया है, अगर आप वो एग्जाम्पल्स देख लें। एक्सरसाइज 1.4 के क्वेश्चन जो है वो आप इसी से करेंगे, ये आपका होमवर्क है। हमारे पास एक टॉपिक रह जाएगा वेन डायग्राम, जिसे हम लोग अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। अगले लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।